कि हालो फ्रेंट वेल्कम बैक टो यह आज की वीडियो में आपको बताने वाला हो कि आपके जीओ फोन का सेलेल डाटा यानि की इंटरनेट कनेक्शन किस तरह साव लॉक कर सकते हैं तो इसको करने के दो तरीके हो सकते हैं आपको एक के बाद एक दोनों तरीके बदा दूगा तो सबसे पहले आपको करना कि आपको आपको जीओ फोन की सेटिंग समया चुके अब को हापको पर साइड में स्क्रॉल करना यहां पर आपको मिलेंगा प्राइवेसी अन सिक्यूर्टी इसमें जो सेकन ऑप्छन है वह सीम सीक्यूर्टी तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे त SIM PIN OFF है यह भी तो actually मैं आपको पहले बता दूगे SIM PIN होता क्या है SIM PIN एक PIN रहता है कि आप जब भी आपके फोन का Seller data on करेंगे तो यह सबसे पहले आप से PIN request करेंगा अगर आप PIN ENTER करेंगे तो ही फोन का Seller data on होगा देखिए OFF हम इसको on कर देते तो यह हमने इसको on कर दिया अब देखिए यहां पर लिखा है SIM PIN तो हमें आपर SIM PIN ENTER करना है पर actually मैं problem यह है कि SIM PIN जो है उससे setup करना एक काफी मुश्किल काम हो जाता है तो हम इस वीडियो इस SIM PIN के setup के बारे में किसी और वीडियो में बात करेंगे आज हम एक simple trick देख लेते तो इसको करने का दूसरा तरीका भी हो सकता है क्या आप सीधे अपने settings में network and connectivity में आजए यहां पर आपको second number पर दिखेंगा mobile data तो यहां पर mobile data यहां पर आपको last में दिखती है APN setting तो actually पहले क्या होता था कि पहले जब हम APN में जाते थे तो इसको यहां पर एक delete करने का option भी आता था तो जब हम APN को delete कर देते तो phone का internet connection lost हो जाता था पर अब इन्होंने यह delete करने का option हटा दिया है तो इसका हम यह कर सकते ही कि आपको कुछ नहीं करना आपके से भी एक करियर में आना है यहां पर आपको जो network type है automatic पर हम इसको off कर देते हैं तो अब यह manual पर हो जाएगा तो देखें यहां पर आप यह network over LTE और LTE network चल रहा है तो जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यह गया हो जाएगा देखें यहां पर अभी connecting हो रहा है यह देख लिए गया हो गया आपके फोन के सारे network क्याव हो चुके और आपका इंटरनेट लॉक हो चुका है अगर हमें इससे on करना हो तो इसके लिए कुछ ज्यादा कुछ करना नहीं पड़ता है यह भी off हो चुका है हमको इसको on करना हो तो हम इसको on कर सकते हैं सेम प्रोसेस से बस आपको वहाँ पर जाना है वापस दोबारा और वही प्रोसेस को करना है और वहाँ पर जीओ 4G को सिलेक कर लड़ा है तो इस तरह से आपका इंटरनेट लॉक एंड अनलॉक हो जाएगा तो ठीक है आज की वीडियो में इतना ही ह हम दोबारा आएंगे हमारी नई वीडियो के साथ तो ठीक है बाए